अक्सर सूबह हम यही सोचते हैं कि नास्ते में आज क्या बनाएं बच्चे भी अक्सर जित करते हैं कि मम्मी आज लर्ण्स बॉक्स में क्या दोगे तो क्यों ना आज डिफ्रेंड बनाया जाए तो आज फ्रेंड्स मैं लेके आई हूं गेहु कि आटे से बनने वाले नास्ते कि रेचिपी जठपड से 2 मिनिट में तयार करके दे सकते हैं अप चलिए फ्रेंड्ट शुरू करते हैं आज का च्र्पटा लच्छा पाराथ ज़र दो मिनट मैं तैयार होने वाला है तो चलिए फ्रेंड्ट सब्सक्राइब एच्छे से मैसक्राइब इस तरह हम आटा लगा कर से बेल लेते हैं तॉक सबस्कें ही तमस्टी अच्छे का सब्सक्राइब मैंने थोड़ा सा आठा ज्यादा लिया है फ्रेंड इससे थोड़ा हमें मोटा चाहिए बहुत भी ज्यादा नहीं मोटा बहुत ज्यादा पतला भी नहीं इस तरह देखिए मैंने अच्छे से इसके बेलन से बेल लिया है आपका गोला नहीं बेलाएगा फ्रेंड तो भी चलेगा त इसमें हम लगाएंगे देसी घी तो देसी घी अगर आपको रिफाइन और लगाना हो या फिर अमल बटर लगाना हो तो आप कोई भी लगा सकते हैं इस तरह देखिया मैंने लगा लिया है इसके बाद हम ऑनियन डाल देते हैं तो बहुत ज्यादा नहीं डालना है हमें थोड़ा थोड़ा डालना है इस तरह मैंने ऑनियन डाल दिया है अब इसमें डाल देते हैं हारी मिर्ज हारी मिर्ज आप बच्चों का अगर दे रहे हैं त सकते हैं कि तिस्तर देखें है मैंने हारी मीज डाल दिया है साथ ही लाट arghaniya गो भी मैंने डाल दिया इसके बाद हम डाल देते हैं इसमें नाजवाइन ना Settings कर्स कर के डालि talkin hon की दालीए वह सब्लिक हमद धालेंगे जीरा पॉडर तो फोड़ा जीरा पॉडर टाला है हमने ज्यादा नहीं डाला है और अब इसमें हम ढाला देते हैं ठोड़ा सब्सक्राइब खटक्ता पन के लिए अमचूर पॉडर अगर अमचूर पाउडर होगा फ्रेंट तो डाल दीजिए ने तो चाट मसाला डाल दीजिए तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है तो इसलिए आप जरू डालिए इसके बाद अब हम डालते हैं सिक्रेट अपना मैगी मसाला मैगी मसाला से बहुत ही अच्छा टेस्ट आए को इसक에 ने अंमक डाल देते हैं हमने अधRO पास कोई वेजटेबल ऐसे लाल सकते हैं इस तरह मौनेक श्राइबा जुद लिए कि श्राइक अजल भी नहीं जायों घाट लिएँ जचाहएयो दो कर लिए तो बहुत्य ऐच्छाए फोल्ड जाएक इस थारां फोल्ड करते हुए इसे मिला लीजीए मिलाने के बार देखिए इस तरा आप हाथों से प्रेस कर लिजीए तो हमने प्रेस कर लिया इस तरह हमारा श्मय यह तयार हो जाएगा अब इससे हम वोपस क्या करेंगे वपस आठा लगाते हैं है हमें मोटा नहीं करना है फ्रेंट न ज्यादा पतला हम मीडियम रखेंगे इसे इस तरह देखिए मैंने फ्रेंट बेलन से बेल लिया है ज्यादा हमें नहीं बेलना है बस इतना ही साइज हमें बेलना है तो फ्रेंट देखिए इस तरह मैंने बेलन से बेल के इसे तयार कर लिय है बहुत ही ज़्दा मोटा नहीं नॉवल बहुत ही ज़्याधी पतला यह थीक्नेस हमें बहुत ही कम रखना है ज tidak के इस तरह मनें तयार कर लिया फ्रेंट अब इस तरह दुस्प्रावी बना लेंगे है तो फटा फट से दुस्परदि रेडि कर लेते हैं इसी तरह आप सब बना लेजिए फ्रेंड्स तो देखे इस तरह मैंने इसको भी फोल्ड कर दिया है अच्छे से मिला कर इसे भी हम बेलन से बेल लेते हैं तो हमारा इसी तरह बेल के तैयार हो गये अब चलती हम तावा रखते हैं तो हमने तवा रख लिया है गैस पर इस पर हम अपने लच्छा पराठा ढाल देंगे तो हमें इसे फ्रेंड्स पराठा ये रोटी जैसे आप सेखते हैं उसी तरह सेखना है तो इस तरह देखिया मैंने इस पर गरम कर अब थोड़ा सा गरम हो जाए तो हम इसे पलट लेंगे एक साइड का हमारा सीख गया है इसे साइड दूसरा भी सेख लेंगे साइड साइड हम थोड़ा सा प्रेस कर लेते हैं ताकि अच्छे से सीख जाए तो थिकनेस देखिए इस तरह होना चाहिए अब इसे हम पलट लेंगे तो पलटने के बाद इसमें अब हम अमुल बटर डाल देते हैं अगर आपको अमुल बटर ना डाला हो तो आप देशी घी रिफाइन ऐल कुछ भी लगा सकते हैं इस तरह मैंने अच्छे से प्रेस करकर लगा दिया है अब इसे हम पलट लेंगे तो दोनों साइट अच्छे से इस तरह सेख लेंगे फ्रेंज देखिए हमारा इस तरह पराठा बनकर तयार हो जाएगा बहुत ही बढ़िया लगता है फराठा फ्रेंड्स आप जट पड़ से दो मिनिट में लज़ बॉक्स बाक्शों को बनाकर रेड इस तरह नास्ता बनाकर अपका रेडी हो सकता है आप एक बार ज़रू टाए किजेगा इस तरीके से मैगी मसाला से बहुत ही अच्छा फ्लेवर तो आता है साथ साथ बच्चों को काफी पसंद आएगा इस तरह देखिए बहुत ही नरा हमारा लच्छा पराठा बनकर रेड अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिजेगा बेल आइकोन को भी प्रेस कर दिजेगा थाकि आने अलोगे वीडियो को नौट्फिक करसन आप तक बहुत सके तो चलिए इसी तरह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाइ फ्रेंड टेक केर